हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून, कैसे हो? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे हिंदी का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे और ये प्रैक्टिस सेट का 20वां वीडियो है। अगर आप लोग पिछली प्रैक्टिस सेट की वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में आके देख सकते हैं। अगर आप लोगों को UP B.Ed Entrance Exam का प्रीवियस ईयर पेपर्स देखना है तो भी आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। वहाँ पर मैं एक अलग सी प्लेलिस्ट बनाया हूँ केवल प्रीवियस ईयर पेपर्स की। वहाँ पर मैं 2016 से लेके 2020 तक का पेपर्स डाल दिया हूं। इन पाँचों साल के पेपर्स को आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। अगर आप लोगों को इन पेपर्स की पीडीएफ चाहिए या प्रैक्टिस सेट पेपर्स की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे Telegram Channel से ज्वाइन हो जाइए। ज्वाइन कैसे होना है, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे Telegram Channel की लिंक है, आप लोग वहां से डायरेक्ट ज्वाइन होकर हर एक पेपर्स की पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को 2021 में B.Ed करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे। तो चलिए लास्ट में आप लोग बताइएगा कि पचास क्वेश्चन में से आपका कितना स्कोर रहा हो। चलिए पहला क्वेश्चन, संदेश रासक के रचयिता हैं। चार ऑप्शन देख सकते हैं, आपको बताना क्या है कि संदेश रासक के रचयिता कौन है। रशखान, दिनकर, अब्दुल रहमान, अमीर खुसरो। फटाफट बताएं, चार से पाँच सेकंड का समय रहा करेगा आप लोगों के पास। ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो देखिए, संदेश रासक के फ्रेंड्स जो रचयिता हैं वो हैं Abdur Rahman. Option C correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, कौन सा महीना भाद्रपद महीने के बाद आता है? ये तो आप लोग कॉमन सेंस लगा सकते हैं। इंग्लिश में आप लोगों को मंथ याद होगा बट हिंदी वाला भी आपको याद रखना है, ठीक है। जो टोटल होते हैं चैत, बैशाख, जेठ, आषाढ़ ऐसे होते हैं ना, तो आपको पूरे बारह महीनों का नाम याद रखना है। तो भाद्रपद महीने के बाद कौन सा महीना आता है? फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो भाद्रपद महीने के बाद आता है अश्विन। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, सावधान मनुष्य यदि विज्ञान है तलवार तो इसे दे फेंक, तजकर मोह स्मृति के पार पंक्तियों के रचयिता हैं। इसके रचयिता कौन है इस पंक्ति के? नागार्जुन, दिनकर, अज्ञेय, निराला। फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप बताएं। 53 क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, यानी कि इस पंक्ति के जो रचयिता हैं वो हैं Dinkar ji. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए। डेली आपको प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करने से आपका ये होगा कि कॉन्फिडेंस आपका बढ़ेगा। अगर स्कोर जा रहा है तो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और डेली प्रैक्टिस आपकी होती रहेगी तो क्वेश्चंस आपको धीरे धीरे रट जाएंगे। अगर आप लोग कितनी भी बुक पढ़ लें, अगर आप लोग प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो आपकी तैयारी बिल्कुल बेकार है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, प्रथम तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है। जो तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है, प्रथम आपको बताना है। उन्नीस सौ तिरालीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ इकतालीस। फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं इसका क्वेश्चन का राइट आंसर। तो प्रथम तार सप्तक का जो प्रकाशन वर्ष है फ्रेंड्स वो है उन्नीस सौ तिरालीस। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़, सब किसकी पंक्ति है? Very very most important question है, फटाफट बता सकते हैं किसकी पंक्ति है ये।
ऑप्शन देख सकते हैं चारों में से जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में बताएं। तो इस पंक्ति के जो लेखक हैं यानी कि किसकी पंक्ति है ये, तो ये है मुक्तिबोध जी की। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, very very most important question है। हिंदी शब्दकोश में आ किस वर्ण से पहले आता है? ठीक है ना, ये जो आ है ऊपर बिंदी भी लगी हुई है, तो ये किस वर्ण के पहले आता है ये आपको बताना है। औ, आ, आहा, आ। फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आ जो आता है ना, ये आहा के बाद आता है, ठीक है, आहा के पहले आता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित में से दंत्यब्द वर्ण शब्द है। दंतब्द वर्ण शब्द कौन सा है इनमें से आपको बताना है। टा, चा, ता, डा। फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं। तो दंतब्द वर्ण शब्द इसमें है आपका ता, इसको पढ़िए आप लोग, दांत का प्रयोग हो रहा है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, अपनी क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, शब्दकोश में निम्न में से सर्वप्रथम आने वाला शब्द है। ठीक है, सर्वप्रथम आने वाला शब्द कौन सा है इन चारों शब्दकोश में से, फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं कौन सा वो आंसर होगा। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, प्याऊ। यही जो है शब्दकोश में सर्वप्रथम आने वाला शब्द है। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, महाधन उदय, इसकी संधि यानी कि संधि किसकी है ये? महाधन उदय, महोदय की या महोदय की या महोदय की या महोदय की। फटाफट बता सकते हैं महाधन उदय किसकी संधि है? तो ये महोदय की है। महोदय का संधि विच्छेद क्या होता है? महाधन उदय। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, सद्भावना का संधि विच्छेद है। संधि विच्छेद से कम से कम चार प्रश्न आपके आते हैं। ठीक है ना, सद्भावना का संधि विच्छेद आपको यहाँ पे बताना है क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये वाला सद्भावना वाला, अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ करता है। सद्भावना का संधि विच्छेद पूछ लिया जाता है। तो सद्भावना का संधि विच्छेद क्या होगा? सतधन भावना। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ आप देख सकते हैं आप लोग, वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को कहते हैं। जो वाक्य में प्रयुक्त शब्द होते हैं उसे क्या कहते हैं आपको बताना है। ऑप्शन देख सकते हैं 61 क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं कमेंट बॉक्स में। तो वाक्य में प्रयुक्त शब्द को क्या कहते हैं हम लोग? पद कहते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे डॉट डॉट है, बोलो कोई सुन लेगा, वाक्य में रिक्त स्थान में आएगा, यानी कि यहाँ पे जोर से आएगा या गा कर आएगा या चीख कर आएगा या धीरे से आएगा। कॉमन सेंस लगाना है थोड़ा सा।
तो धीरे से बोलो कोई सुन लेगा, ठीक है, यहाँ पे धीरे आएगा, ठीक है ना भाई, धीरे से बोलेंगे तो नहीं तो कोई सुन लेगा, तो यहाँ पे वही मैच कर रहा है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, वाक्य में शब्दों का क्रम निर्धारित हो क्या है? जो वाक्य में शब्दों का क्रम होता है वो निर्धारित किससे होता है? पदक्रम से या भाषा से या छंद से या अलंकार से? फटाफट बता सकते हैं शब्दों का क्रम किससे निर्धारित होता है। तो फ्रेंड्स जो शब्दों का क्रम निर्धारित होता है वो होता है पदक्रम से। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा अगला question, very very most important question है। क्वेश्चन ये है, वनमास में कौन सा समास है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएं आप लोग, वनमास में कौन सा समास है? तो वनमास में जो फ्रेंड्स समास है वो है तत्पुरुष समास। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। काफ़ी सारे लोग कमेंट्स कर रहे थे, जैसे वो लोगों को पीडीएफ मिल जा रही तो वो लोग कह रहे हैं कि आंसर इसमें लगा दिया करें। तो सच में अगर आप लोगों को दिक्कत हो रही है तो मैं आंसर लगा दिया करूँगा, बट मेरा एक ये भी है सुझाव है कि जब आप लोग वीडियो मेरी देखा करें, पूरी वीडियो देखने के बाद एक घंटे, एक से दो घंटे के अंदर आप लोग क्वेश्चंस को नोट कर लिया करें। पीडीएफ अगर आप लोगों को देखना हो तो नोट्स में जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा करें नोट्स कर लिया करें इन पीडीएफ्स में से, तो एक दो घंटे तक तो आपको आंसर याद ही रहेंगे ना। नहीं याद रहते तो आप लोग क्वेश्चंस नंबर तो इसमें है ही, यूट्यूब पे सर्च करके देख सकते हैं आके। तो अगर आप लोगों को आंसर चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं आंसर लगा दिया करूँगा, इससे कोई दिक्कत नहीं है। मैं यही सोचा था कि आप लोग उसमें देख लिया करेंगे नोट्स करते समय आंसर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें द्वंद्व समास नहीं है? द्वंद्व समास इसमें कौन किसमें नहीं है? तो very very most important question और सिंपल सा क्वेश्चन है। तो भैया मैं बताया क्या था, द्वंद्व समास, जिसमें द्वंद्व समास रहता है उसमें बीच में क्या लगा रहता है? आयोजक का चिन्ह, और इन तीनों में लगा हुआ है, तो मतदाता में नहीं लगा है, यही क्या हो जाएगा, द्वंद्व समास इसमें नहीं है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। द्वंद्व समास कभी भी दिखे तो उसमें बीच में क्या आयोजक का चिन्ह लगा रहता है, इसी से आपको पहचान जाना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, तरंग का पर्यायवाची है, ठीक है, तरंग का पर्यायवाची आप लोग बताएं कमेंट बॉक्स में। सड़सठ नंबर का क्वेश्चन का राइट आंसर बताएं, तरंग का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो तरंग का पर्यायवाची है उर्मी। ऑप्शन सी में आपको जो दिख रहा है उर्मी, यही आपका तरंग का पर्यायवाची है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, सूरज का पर्यायवाची क्या है? सूरज का पर्यायवाची क्या है ये आपको बताना है। फटाफट कमेंट बॉक्स में आप लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएं, सूरज का पर्यायवाची क्या होगा? तो फ्रेंड्स सूरज का पर्यायवाची इनमें से दिवाकर भी है, आदित्य भी है और भास्कर भी है, तीनों हैं, यानी कि ऑप्शन डी ही करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। मैं आपको बताया क्या था कि अगर ऑप्शन में कभी उपर्युक्त सभी ये सभी दिख जाएं तो आपको थोड़ा सा ऑप्शन पढ़ना है, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो डायरेक्ट आपको उपर्युक्त सभी वाले में टिक लगा देना आता है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन वही सही होते हैं अक्सर एग्जाम में। यही छोटी छोटी ट्रिक होती हैं एग्जाम को अच्छे नंबर पास करने की। अगला क्वेश्चन, भंवरा का पर्यायवाची है। भंवरा का पर्यायवाची आपको बताना है। पर्यायवाची से भी तीन से चार क्वेश्चन आ जाते हैं।
भंवरा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो भंवरा का जो पर्यायवाची शब्द होगा वो होगा भृंग। ऑप्शन ए वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अनाज का पर्यायवाची शब्द है। अनाज का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं आप लोग। तो अनाज का पर्यायवाची शब्द होगा फ्रेंड्स वो होगा शस्य। ऑप्शन ए वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे विलोम शब्द आपको चुनना है। यहाँ पे निंदा, निंदा दिया गया है शब्द, इसमें से निंदा का विलोम शब्द क्या होगा? स्तुति या आराधना या निद्रति या पर्वती। फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं, निंदा का विलोम शब्द। तो फ्रेंड्स जो निंदा का विलोम शब्द होगा वो होगा स्तुति। ठीक है, निंदा का विलोम शब्द क्या होता है? स्तुति। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं क्या पूछा गया था, इकहत्तर से तिहत्तर तक। ठीक है, उसी तरह शयन का विलोम शब्द आपको बताना है। शयन का विलोम शब्द क्या होगा? नमन, जागरण, अनावरण, विकरण। तो शयन का जो विलोम शब्द होगा फ्रेंड्स वो होगा जागरण। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, स्वाधीन। स्वाधीन का जो विलोम शब्द होगा क्या होगा? अधीनता या निर्धनता या निबलता या पराधीन। तो स्वाधीन का जो फ्रेंड्स पर वो सॉरी विलोम शब्द होगा वो होगा पराधीन। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, संध्या और रात्रि के बीच का समय वाक्यांश के लिए शब्द चुनिए। जो संध्या और रात्रि के बीच का समय होता है उसके लिए एक शब्द आपको चुनना है। क्या कहलाता है? रात कहलाती है या छाया, शाम कहलाती है या शाम या गोधुली। फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं। तो संध्या और रात्रि के बीच का जो समय होता है फ्रेंड्स वो उसको कहलाता क्या है? गोधुली। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। ये क्वेश्चन एक बार मैं एग्जाम में देखा था। अगला क्वेश्चन ये रहा, very very most important question है ये वाला। मोक्ष की इच्छा करने वाला वाक्यांश के लिए शब्द चुनिए। जो मोक्ष की इच्छा रखने वाला होता है या करने वाला होता है उसके लिए एक शब्द क्या होगा, ये आपको सिलेक्ट करना है इसमें से। तो मोक्ष की इच्छा करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द हम चुन रहे हैं मुमुक्षु को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, वाक्यांश के लिए कौन सा शब्द अशुद्ध है? अशुद्ध आपको सिलेक्ट करना है चारों में से कौन सा अशुद्ध है। तो हम इसे बारीक से पढ़ते हैं, यानी कि बारी बारी से हम चारों ऑप्शन को पढ़ते हैं कौन सा इसमें जो है अशुद्ध है। यहाँ पे पहला पढ़ते हैं, वह कवि जो तत्काल कविता करता है, जो शिव की उपासना करता है शैव, ये तो आपका करेक्ट है। आलोचना करने वाला आराधक, ये भी करेक्ट है। जो बहुत बोलता है वाचाल। और यहाँ पे क्या था, वह कवि जो तत्काल कविता करता है आशु कवि, इसमें थोड़ा अशुद्ध लग रहा है तो यही आपका अशुद्ध वाक्य है। एक मिनट एक मिनट, इसमें जो आपका अशुद्ध वाक्य है ऑप्शन सी वाला, ठीक है ना, आलोचना करने वाला आराधक नहीं कहलाता है, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बाकी जो है आपके शुद्ध वाक्य हैं तीनों।
सी अशुद्ध वाक्य है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, आराम शब्द है, जो आराम शब्द है आपका वो कौन सा शब्द है? तद्भव शब्द है या देशज शब्द है या विदेशी शब्द है या अरबी शब्द है? फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं कि आराम शब्द जो है वो कौन सा शब्द है। तो आराम शब्द जो है ये अरबी भाषा का शब्द है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का right answer. Very very most important question है। अगला क्वेश्चन, संस्कृत के शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं कहलाते हैं। अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी ये वाला। जो ज्यों के त्यों में प्रयुक्त होते हैं वो क्या कहलाते हैं, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो वो कहलाते हैं तत्सम शब्द, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा अगला क्वेश्चन, कृपण शब्द है, जो कृपण शब्द है वो कौन सा शब्द है? अर्ध तत्सम या तत्सम या देशज या तद्भव। कमेंट बॉक्स में बताएं आप लोग। तो कृपण शब्द जो है फ्रेंड्स वो है तत्सम शब्द। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, गुड़िया में प्रत्यय है, गुड़िया में प्रत्यय क्या है? प्रत्यय जो लास्ट में लगता है शब्द के, गुड़िया लास्ट में पढ़िए क्या आ रहा है, गुड़िया लास्ट में क्या निकलेगा? ये वाला, ये ये वाला, ये ये वाला, ये वाला। फटाफट बताएं। अस्सी नंबर का जो क्वेश्चन है, तो गुड़िया लास्ट में क्या निकल रहा है? गुड़िया, ईया निकल रहा है, ठीक है, ऑप्शन ए वाला, ऑप्शन ए ही करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसी तरह इसमें भी आपको बताना है बनावट, बनावट में प्रत्यय क्या है। बनावट को आप लोग अच्छे से पढ़िए, लास्ट में प्रत्यय क्या निकल रहा है। बनावट क्या निकल रहा है? बनावट, आवट निकल रहा है, ठीक है, ऑप्शन ए ही करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसी तरह इसमें है चिकनाहट, ये भी उसी तरह का है, सेम टू सेम है, चिकनाहट। तो चिकनाहट में लास्ट में क्या निकल रहा है? आहट। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, अभियान में उपसर्ग आपको बताना है। फ्रेंड्स उपसर्ग वो होता है जो शब्द के स्टार्टिंग में लगता है। अभियान लास्ट में क्या रहा है? अभि। फटाफट अभियान में उपसर्ग क्या होगा बताएं आप लोग। तो अभिमा अभियान को पढ़िए, अभि लास्ट में क्या निकल रहा है? अभि। ऑप्शन ए ही करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी कि अभियान में जो उपसर्ग है वो है अभि, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, नीचे दिए गए शब्दों के समानार्थक शब्द में से जो गलत है उसका चयन करना है आपको, ठीक है। यानी कि खग का जो पर्यायवाची होता है जैसे पक्षी हो गया, तो इसमें कौन सा गलत है चारों में से ये आपको छांटना है। तो खग का पर्यायवाची बाण भी होता है, पक्षी भी होता है, मृग भी होता है, इसमें से गंधर्व नहीं होता है, ऑप्शन सी वाला। तो यही जो आपका गलत हो जाएगा ऑप्शन सी वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, एक मिनट, कहाँ से कहाँ तक, छियासी नंबर तक पूछा गया था। इसमें भी आपको अशुद्ध वाला चयन करना है, तो अशुद्ध आपका हो जाएगा कलंक, बाकी जो है अब्ज के पर्यायवाची हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कनक, इसमें भी आपको अशुद्ध चुनना है, कौन सा है।
ऑप्शन ए वाला किरण जो है अशुद्ध वाक्य है, ठीक है। अगला क्वेश्चन मुहावरा से लोकवक्ति से है। अधजल गगरी छलकत जाए, लोकवक्ति का सही अर्थ बताइए। हाई स्कूल से पढ़ते चले आ रहे होंगे आप लोग, इस लोकवक्ति का अर्थ क्या होगा, सही अर्थ क्या होगा? अधगल गगरी छलकत जाएगा। तो अधगल गगरी छलकत जाए लोकवक्ति का जो फ्रेंड्स सही अर्थ है वो है डींग हाँकना। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, मखमली जूते मारना, इस कहावत का अर्थ क्या है? ठीक है, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा के इसका राइट आंसर आप लोग बता सकते हैं। मखमली जूते मारना का अर्थ क्या होगा, इस कहावत का अर्थ क्या होगा? तो मखमली जूते मारने का जो अर्थ होता है, इस कहावत का अर्थ होता है कि मधुर बातों से लज्जित कर देना। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, ये तो आप लोग आसानी से कर ही लेंगे। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। थोड़ा सा सेंस लगाइए और कमेंट बॉक्स में 89 क्वेश्चंस का राइट आंसर आप लोग बताएं। तो जो मूर्ख होता है वो अच्छी वस्तु की जो है कद्र नहीं करता है, इसी का मतलब होता है बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्न प्रश्नों में से काले छपे शब्दों का शुद्ध रूप चुनिए। विधायक आगामी रविवार को आएंगे, इसमें से शुद्ध रूप को हमें चुनना है, कौन सा शुद्ध होगा? तो विधायक भैया परिचित होंगे विधायक जी से, तो विधायक कैसे लिखा जाता है? ऑप्शन बी वाला यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। विधायक जो है आगामी रविवार को आएंगे। बच्चों को वजीफा मिलेगा, यहाँ पे वजीफा कैसे लिखा जाता है ये आपको बताना है शुद्ध वाक्य में। तो फ्रेंड्स वजीफा ये ऐसे लिखा जाता है, शुद्ध रूप होता है वजीफा का। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आप गजल को आशीर्वाद देकर कृतार्थ करें, आशीर्वाद कैसे लिखा जाएगा ये आपको बताना है। तो आशीर्वाद कैसे लिखा जाता है, ऑप्शन डी में आप लोग देखिए ये वाला ऐसे लिखा जाता है, बड़ा आ रहेगा, फिर सी रहेगी बड़ी, फिर वा, वा में आपका उड़नता रहा, फिर दा, आशीर्वाद। कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, आशीर्वाद दे दिया जाता है, इसी तरह उसमें से पूछ लिया जाता है कि इनमें से शुद्ध कौन सा है, तो आशीर्वाद आपको ऐसे याद रखना है। आशीर्वाद हो गया, श्रृंगार हो गया, कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो ये सब पूछ लिए जाते हैं शुद्ध वाक्य में, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, दिए गए प्रश्न के चार विकल्पों में से सही वाक्य का चयन करना है। इनमें से चार वाक्यों को हम लोग पढ़ते हैं अच्छे से, फिर हम इसमें से सही वाक्य का चयन करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने कल बम्बई जाना है, तो ये तो भैया मैंने कल बम्बई जाना है ये तो कोई बात हुई नहीं। मैं कल मुंबई जाना है ये भी गलत है। मुझे कल मुंबई जाना है, चौथा भी पढ़ लेते हैं, मुझे कल मुंबई, तो इसमें मात्रा नहीं लगी है, तो ऑप्शन सी वाला करेक्ट हो जाएगा, मुझे कल मुंबई जाना है, यही आपका सही वाक्य है। ऑप्शन सी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, very very most important question है, श्रृंगार रस की मैत्री किससे है? श्रृंगार रस की रस जो है मैत्री किससे है?
फटाफट कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएं, श्रृंगार रस की रस मैत्री किससे है? तो ये है आपकी हास्य से। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, गणों की कुल संख्या है। गणों की जो टोटल संख्याएं हैं कितनी हैं आपको बताना है। सात, बारह, आठ, दस। तो गणों की फ्रेंड्स जो टोटल संख्याएं हैं वो हैं आठ। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, इसकी थोड़ा स्कैन करने में थोड़ा वो हो गया है। रहीमन जो गतिदीप की कुल कपूत गारी सोए, गति सोए, ठीक है, दिखने दिखता कम है थोड़ा। बारे उपयारे लगे बढ़े अंधेरो होए, प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? थोड़ा आप लोग अपना रेवलेशन बढ़ा लीजिएगा तो ये अच्छे से दिख जाएगा। 360 पे आप लोग देखा करें तो अच्छे से दिखेगा। तो इसमें जो फ्रेंड्स आपका अलंकार है वो है रूपक अलंकार। ऑप्शन सी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, गद्यांश आ गया है और यहाँ गद्यांश आपको पढ़ना है और फिर यहाँ पे प्रश्न आपके दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखाई देता हूँ, फिर मैं आपको इनका आंसर बताता हूँ। तो ये आप लोग गद्य, सबसे पहले इन क्वेश्चंस को किया कैसे जाता है, देखिए इसमें कभी-कभी पाँच क्वेश्चन आ जाते हैं और कभी-कभी तीन क्वेश्चंस दे दिए जाते हैं और ये बिल्कुल फ्री के नंबर होते हैं। अगर पाँच आता है तो तीन तो हंड्रेड परसेंट आप लोग कर लेंगे, चाहे आप लोग गद्यांश पढ़ के जाएं चाहे नहीं। अगर गद्यांश पढ़ के जाएंगे तो वो तो आना नहीं है, दूसरा ही आएगा, पर हाँ प्रैक्टिस हो जाती है कि इसे हमें कैसे करना होता है। तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, अगर आप लोग तीन आएगा, तीन पूछा जाता है तो तीन आप लोग हंड्रेड परसेंट करके आएंगे, चाहे आप लोग पढ़े हों चाहे ना पढ़े हों गद्यांश को। देखिए सबसे पहले जितने क्वेश्चन दिए रहे हों तो सबसे पहले आपको क्वेश्चंस को पढ़ना क्या है, पढ़ना है कि क्या क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, ठीक है, अच्छे से पढ़ लेना, ठीक। फिर क्वेश्चंस को याद रखना है थोड़ी देर के लिए जब तक आप गद्यांश को पढ़ रहे हैं, ठीक है। फिर आपको गद्यांश को पढ़ते चलना है, उसी में से आपको राइट आंसर आपको पता चल जाएगा, फिर आपको टिक करते हुए चले आना है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, क्या है, लेखिका के अनुसार अपनी बात कहने के संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण क्या है। ये क्वेश्चन हम लोग पढ़ लिए हैं कि लेखिका के अनुसार अपनी बात कहने के संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण क्या है। अब हम लोग गद्यांश के ऊपर नजर डालते हैं। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, कुछ कहा जा रहा है उससे कहीं महत्वपूर्ण होता है अपनी बात कहने का तरीका। यहाँ पे देख सकते हैं कहीं महत्वपूर्ण क्या अभी पूछा गया था, महत्वपूर्ण क्या होता है लेखिका के अनुसार अपनी बात कहने का तरीका। ऑप्शन में हम मिलाते हैं, ये मिल रहा है, ठीक है, ऑप्शन डी वाला, ऑप्शन डी करेक्ट होगा 97 का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। क्वेश्चन ये है, संवाद तभी सार्थक होगा जब, तो थोड़ा गद्यांश पढ़ने में इसमें दिक्कत हो जाती है तो आप लोग पढ़ लीजिएगा अच्छे से, और मैं आपको राइट आंसर बता दे रहा हूँ। जब आप लोग गद्यांश को पढ़ लेंगे ना, ये तो आराम से क्वेश्चन आप लोग सॉल्व कर लेंगे। तो संवाद सभी सार्थक होगा जब कहने सुनने वाले सक्रिय हों, ठीक है ना। जब आप लोग मान लीजिए आप समाज में कहीं बैठे हैं, आप किसी को बात बता रहे हैं, जब कोई अगल बगल आपका सुनने के लिए तैयार होगा तभी तो आपका बात बताने का मतलब होगा ना। जब इधर उधर कोई सुन रहेगा तो मतलब क्या होगा, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, खामोशी ही बोलने लगती है, यह अभिप्राय है, यह अभिप्राय किससे है ये आपको बताना है।
गद्यांश को देखकर बताना है, ऐसे नहीं बताना है। ऑप्शन सी वाला करेक्ट हो जाएगा, खामोशी ही बोलने लगती है, यह अभिप्राय इसका अर्थ है कि जब कुछ बच्चे धीरे धीरे बोलना बंद कर देते हैं तो बाकी बच्चों को पता चल जाता है कि उन्हें भी शांत होना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, लेखिका के अनुसार क्या है? ऑप्शन देख सकते हैं, ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, लेखिका के अनुसार क्या होना चाहिए। तो लेखिका के अनुसार एक शिक्षक अपने बच्चों को बहुत अच्छी तरह जानता है। ऑप्शन ए ही करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आ, हिंदी के टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस। I hope कि आप लोगों को पैटर्न पता चल गया होगा किस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप लोग मेरे साथ डेली ज्वाइन रहें, डेली आप लोग मेरे साथ प्रैक्टिस किया करें, अच्छा स्कोर आप लोग प्राप्त करेंगे, मुझे विश्वास है। और आप लोग बताया करें आपका कितना क्वेश्चंस करेक्ट जा रहा है पचास क्वेश्चंस में से, हर सब्जेक्ट का आप लोग बताया करें। जी के कला वर्ग हो गया, एंड मैं आप लोगों के लिए नोट्स तैयार कर रहा हूँ, लगभग लगभग कंप्लीट ही हो गई है। अभी काफ़ी समय इसी वजह से मैं नोट्स में ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा था, बट मैं जितना आपको कंटेंट दूंगा जीके में गारंटी लेता हूँ, अगर मैं जितना कंटेंट देता हूँ उससे अगर एग्ज़ाम में पूछा जाता है तो एक भी आप लोग गलत नहीं करेंगे, अगर आप लोग अच्छे अच्छे से पढ़ लेते हैं। बिल्कुल आपको घोल के उसे पी जाना है, ठीक है ना। जो आपके लूसेंट की बुक आती है ना, पूरा निचोड़ बना रहा हूँ, ठीक है ना, निचोड़ जिसे बोलते हैं, ठीक है ना। तो लगभग सभी क्वेश्चंस उसमें आपके हो जाएंगे। हाँ, जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगा उससे एक भी क्वेश्चंस नहीं बाहर जाएगा, एक दो की बात नहीं कहता। करंट अफेयर वगैरह, करंट अफेयर की मैं भी क्लास करवाऊंगा। करंट अफेयर आपका ज़्यादा से ज़्यादा 2020 का ही पूछा जाएगा, तो ज़्यादा परेशान नहीं होना। तीन से चार क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा उसमें भी फोकस नहीं करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको फोकस करना है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, जीके में मैं आपको बता रहा हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे। अगर आपके मन में कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं, उसमें अगर आप लोग को रिप्लाई नहीं मिला है तो आप लोग हमारे whatsapp नंबर पर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, seven nine zero five six three two five double three. इस whatsapp नंबर पे आप लोग B.Ed से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक thanks for watching, जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो को लाइक किया करें अगर हमारा वीडियो पसंद आया करें। Thank you.